Start with the name of Allah who is the most beneficent and most merciful. Dear students, Assalamu alaikum. आज की इस वीडियो में हम exercise 9.3 question number 5 discuss करेंगे। इसके फर्स्ट फोर पार्ट्स इससे पिछली वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। अब फाइव से स्टार्ट करेंगे और लास्ट पार्ट तक आज कंप्लीट करेंगे इसे। इस क्वेश्चन में हमने क्या करना था, फाइंड ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, ठीक है, वैल्यूज़ फाइंड करनी थी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की और हमारे पास एंगल गिवन थे। फाइव पार्ट है हमारे पास माइनस फिफ्टीन पाई। इसमें हमने क्या करना था, नेगेटिव टर्म को पॉजिटिव करना था और पाई मल्टीपल ऑफ पाई हमने इवन नंबर बनाना था जिसे हमने निगलेक्ट करना होता है, ठीक है। तो माइनस फिफ्टीन पाई को हम लिख सकते हैं पाई माइनस सिक्सटीन पाई, मतलब यहाँ पे कोफिशिएंट वन है, वन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो माइनस फिफ्टीन मिलेगा। अब पाई का जो मल्टीपल है वो सिक्सटीन है जो कि एक इवन नंबर है, इसे हम कर देंगे निगलेक्ट। और अब हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस बाकी फाइंड करते हैं। First of all sine apply करते हैं, sine minus fifteen pi is equal to sine pi, ठीक है, इसे हम निगलेक्ट कर चुके हैं। निगलेक्ट मतलब इग्नोर कर देना, ठीक है, तो हम जस्ट पाई यूज़ करेंगे। साइन पाई पे वैल्यू होती है हमारे पास ज़ीरो। कैलकुलेटर से भी आप कर सकते हैं और टेबल भी मैं आपको बता चुकी हूँ, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है कॉज, ठीक है, minus fifteen pi is equal to cos pi minus one के इक्वल होता है। Tan minus fifteen pi is equal to tan pi is equal to zero आएगा आपके पास। अब इसकी हमने रेसिप्रोकल्स ले लेने हैं। साइन का रेसिप्रोकल क्या होता है हमारे पास, कोसिकेंट, ठीक है, cosecant minus fifteen pi is equal to cosecant pi is equal to one divide by sine. Cosecant का रेसिप्रोकल क्या है, साइन, ठीक है, तो हम कोसिकेंट को वन डिवाइड बाय साइन लिख सकते हैं। साइन पाई की वैल्यू जीरो पुट करें, one as it is, one divide by zero infinity. Next आएगा secant minus fifteen pi is equal to secant pi. Secant का रेसिप्रोकल कॉज होता है, तो हम लिखेंगे one divide by cos pi, cos pi की वैल्यू पुट करें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा minus one. Cot minus fifteen pi is equal to cot pi is equal to cot का रेसिप्रोकल होता है हमारे पास टेन, तो हम लिख सकते हैं one divide by tan pi. Tan pi zero के इक्वल होता है, one divide by zero undefined means infinity, ठीक है। इसी से क्वेश्चन है, बस आप इसका फर्स्ट स्टेप देख लें कि आप इसको किस तरह से बनाएंगे। नेक्स्ट है हमारे पास six part one thousand five hundred and thirty degree. अब देखें आप इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे। इसे हम लिख सकते हैं one thousand four hundred and forty degree plus ninety. अब देखिए one thousand four hundred and forty को हम लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई थ्री सिक्सटी। हमने ऐसे क्यों बनाया, थ्री सिक्सटी होता है हमारे पास टू पाई के इक्वल, तो पाई का मल्टीपल क्या हो जाएगा, एक इवन नंबर, ठीक है, तो हम आ, उसे इग्नोर कर सकते हैं। इसी तरह अगर टू पाई को जब हम फोर से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, one thousand four hundred and forty. तो ये हमारे पास टू पाई होता है, तो पाई के साथ मल्टीपल टू बन जाएगा, तो इसे हम क्या कर देंगे निगलेक्ट, और हम नाइन्टी यूज़ करेंगे। Sine one thousand five hundred thirty degree is equal to sine ninety degree, sine ninety one के इक्वल होता है। इसी तरह कॉस फाइंड करना है, इसी तरह आपने टेन फाइंड करना है, इसी तरह इनके रेसिप्रोकल्स। आई होप कि इतने क्वेश्चंस करने के बाद आपको रेसिप्रोकल्स फाइंड करने आ गए होंगे। देखिए कोसिकेंट लिखेंगे 1530 degree is equal to cosecant 90 degree. Cosecant का रेसिप्रोकल साइन होता है तो हम लिखेंगे one divide by sine ninety. Sine ninety one के इक्वल होता है, नोमिनेटर में वन एज इट इज़ आ जाएगा, one divide by one one. Next है सिकेंट, तो सिकेंट का रेसिप्रोकल कॉज होता है one divide by cos ninety zero, one divide by zero undefined, ठीक, मतलब इन्फिनिटी। इसी तरह कॉट आ जाएगा, कॉट का रेसिप्रोकल होता है हमारे पास टेन, ठीक है, तो one divide by tan ninety degree, tan ninety infinity होता है, one divide by infinity is equal to zero. Next part की तरफ हम मूव करते हैं। सेवन पार्ट है minus two thousand four hundred and thirty degree. अब देखिए हम इससे किस तरह से सॉल्व करेंगे। अगर हम इसको मल्टीप्लाई करवाएं थ्री सिक्सटी को, आ, बल्कि हम इसे मल्टीप्लाई करवाते हैं सेवन के साथ। अगर हम थ्री सिक्सटी को सेवन के साथ मल्टीप्लाई करवाएं तो हमारे पास जो भी वैल्यू आए तो वो हमारे पास देखें एक इवन नंबर बनेगा, ठीक है। मल्टीपल ऑफ पाई क्या बनेगा, सॉरी ऑड नंबर सेवन पाई, ठीक है। और अगर हम इसे मल्टीप्लाई करवाएं eight multiply by three sixty तो हमारे पास बनेगा two thousand eight hundred and eighty. Because हमने मल्टीपल जो है बनाना है पाई का एक इवन नंबर, ताकि हम उसे फिर इग्नोर कर दें, ठीक है। और ये नेगेटिव भी है, इसको हमने पॉजिटिव में भी कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। तो हम अगर एट को थ्री सिक्सटी से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास two thousand eight hundred and eighty आएगा और ये एक हमारे पास बन जाएगा पाई का मल्टीपल ऑड इवन नंबर। सेवन से करवाते हैं तो ऑड बनता है, इसीलिए हमें एट से करवाना पड़ेगा ताकि हमारे पास इवन नंबर बने और हम उसे निगलेक्ट कर दें, ठीक है। तो अब हम इसे कैसे लिख सकते हैं, एक तो हमारे पास ये नंबर आ गया यहाँ से, तो हम आ, मतलब यहाँ पे क्या नंबर यूज़ करें कि हमारे पास minus two thousand four hundred and thirty आए, तो हम फोर फिफ्टी में से माइनस करेंगे इससे तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आपने इसको याद रखना है। अब देखिए ये हमारे पास एक even multiple of pi even number आ जाएगा, तो इसे हम कर देंगे निगलेक्ट, ठीक है। <clears throat> थ्री सिक्सटी तो बेसिकली टू पाई है, ठीक है। तो पाई के साथ टू फिर एक इवन नंबर है वो आ, क्या बच जाएगा, उसे हम निगलेक्ट कर देंगे, multiple of pi even number बन जाएगा। तो इसी तरह थ्री सिक्सटी मल्टीप्लाई एट हमारे पास ये बनेगा, ठीक है। तो ये एक इवन मल्टीपल बन जाएगा, इसे हम कर देंगे निगलेक्ट। अब sine two thousand four hundred and thirty पे यूज़ होगा और ये हम यूज़ करेंगे साइन फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी, ये वन आ जाएगा। इसी तरह कॉज आपने फाइंड कर लेना है, टेन फाइंड कर लेना है और सेकेंड, और इसी तरह इनके रेसिप्रोकल्स, ठीक है।
नेक्स्ट एट पार्ट है two two thousand three sorry two hundred and thirty five divide by two pi. ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस को हमने क्या करना था, first of all divide divide करें तो टू को मल्टीप्लाई करवाएं वन हंड्रेड सिक्सटीन के साथ तो आपके पास आ जाएगा two hundred and thirty two, five is two minus करेंगे थ्री। यहाँ भी पाई से मल्टीप्लाई करवा देना है आपने, यहाँ भी पाई से मल्टीप्लाई करवा देना है। और इसे लिखना किस तरह से होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल लिखेंगे remainder three pi divided by two जिससे आपने डिवाइड किया था, plus one hundred and sixteen pi ये आ जाएगा। अब देखिए पाई का जो मल्टीपल है हमारे पास एक इवन नंबर है, इसे हम कर देंगे निगलेक्ट और यूज़ होगा हमारे पास थ्री पाई बाय टू। ठीक है, तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल लेंगे sine two hundred and thirty five pi by two is equal to sine three pi by two जो कि हमारे पास होता है माइनस वन। इसी तरह आपने कॉस फाइंड करना है, टेन फाइंड करना है, कोसिकेंट, सीकेंट और कॉट। तो यहाँ तक आपने इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेना है। नेक्स्ट ix part four zero seven divide by two pi. अब इसे भी आप डिवाइड करेंगे तो टू हंड्रेड टू को मल्टीप्लाई करवाएं टू के साथ तो फोर ज़ीरो फोर आएगा, माइनस करेंगे थ्री आ जाएगा। यहाँ भी पाई लिख दें, यहाँ भी पाई लिख दें। आंसर कैसे आप बनाएंगे, रिमाइंडर, ठीक है, three pi divide by two plus two zero two pi. अब देखें पाई का मल्टीपल एक इवन नंबर है तो आप इसे कर देंगे निगलेक्ट और यूज़ होगा three pi by two. Sine four zero seven pi by two is equal to sine three pi by two is equal to minus one. Cos four zero seven pi by two is equal to cos three pi by two is equal to zero. इसी तरह टेन आ जाएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा। अब इसके रेसिप्रोकल्स लेंगे कोसिकेंट, सीकेंट और कॉट। आई होप कि ये अब आप सॉल्व कर लेंगे। अब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 5, तो आपने इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। अगर कोई बात समझ नहीं आई तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। अगर आप online lectures या notes लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।